Hallelujah, hallelujah, hallelujah. प्रभु परमेश्वर धन्यवाद करते हैं पूरे सृष्टि के पालनहार, तारनहार, सृजनहार खुदा, हे त्रिएक खुदा, पिता पुत्र पवित्र आत्मा, आज के शाम में, हाँ आज के सुंदर संध्या काल में, आज के आनंद में रात्रि में तहे दिल से, संपूर्ण मन से, हृदय की गहराइयों से लाखों लाख करोड़ों करोड़ों आपको धन्यवाद देते हैं, क्योंकि आज का शाम, आज का सुंदर संध्या काल, आज का आनंद में रात्रि आप ही तो हमें दिए हैं। हाँ प्रभु जी, आज के पूरे दिन प्रभु आप हमें संभालें। हम सब प्रभु आपके पनाह में थे, आपके छत्र छाया में थे। आप हमें अपने आंखों की पुतली की नहीं देखभाल किए, रक्षा रखवाली किए, ख्याल रखे, देख रेख किए और आज के दिन के साथ आज के आनंद में रात्रि में भी हमें लाए हैं। प्रभु सच में आपकी स्तुति हो, आपकी महिमा हो, आपकी तारीफ हो, आपकी बड़ाई हो, आपका आदर और सम्मान हो कि सुबह से लेकर शाम तक आपका अनुग्रह की दृष्टि हमारे ऊपर है, आप हमारे निकट हैं। और प्रभु जी पूरी रात आपके अनुग्रह की दृष्टि हमारे ऊपर बनी रहेगी और आप हमारे निकट रहेंगे। और आने वाले दिनों में भी, हाँ हमारे जीवन में जो आने वाला वक्त है, समय है, घड़ी है, पल है, उसमें भी आपके अनुग्रह की दृष्टि हमारे ऊपर रहेगी और आप हमारे निकट रहेंगे। आप हमें संभालेंगे, हमारे बढ़ोतरी के लिए, उन्नति के लिए हमारा अगुवाई भी करेंगे। हालेलुया। प्रभु जी होने दीजिए जैसे हमारी आशा आपसे है वैसे ही आपकी करुणा भी हमारे ऊपर हो। धन्यवाद देते हैं खुदावंद, आदि अंत खुदा आपका धन्यवाद हो। सनातन चट्टान आपका धन्यवाद करते हैं, आपकी स्तुति करते हैं। शुरू अंतिम खुदा आपकी स्तुति करते हैं, आपकी महिमा करते हैं, आपकी तारीफ करते हैं। सहायता कीजिए अल्फा ओमेगा, हे स्वर्ग और पृथ्वी के राजकुमार प्रभु यीशु मसीह सहायता कीजिए। पवित्र सिंहासन के ऊपर विराजमान सेनाओं के यहोवा सहायता कीजिए, मदद कीजिए प्रभु। एक बार फिर से अपने कानों को हमारे मुंह के वचन की ओर लगाइए और सुनिए प्रभु, हाँ हमारी सुनिए और सुनकर देर मत कीजिए, विलंब मत कीजिए, बल्कि उत्तर जवाब हाँ आमीन में हमें दीजिए, ताकि प्रभु हमारे जीवन से, हमारे कंठ से, हमारे मुंह से आपकी स्तुति हो, आपकी महिमा हो, आपकी तारीफ हो, आपकी बड़ाई हो, आपका आदर और सम्मान हो। लॉर्ड जीसस धन्यवाद करते हैं, सहायता कर।
मदद कर खुदा। जितने मसीह भाई बहन इस प्रार्थना को सुन रहे हैं, हे प्रभु, वो सब जो कुछ पाने की आशा आपसे रखते हैं, उनकी आशा को आप पूरा होने दीजिए। अनुग्रह कर खुदा, वो सभी चीज़ें उन्हें दे जो उन लोग आपसे प्राप्त करना चाहते हैं। सहायता कर खुदा। मेरे प्रियो, निराश नहीं होना है, प्रभु पर भरोसा रखना है, धीरज को धरे रहना है। प्रभु सब कुछ आपको देगा, जो कुछ की आपको जरूरत है प्रभु देगा। हालेलुया। प्रभु की स्तुति हो, परमेश्वर का धन्यवाद हो। धन्यवाद यीशु, आपकी स्तुति हो, आपकी महिमा हो प्रभु परमेश्वर। आज के पूरे दिन हमें संभालने वाले खुदा, हमारे परिवारों का भी ख्याल रखने वाले खुदा, एक एक मसीह भाई बहन उनकी पूरी फैमिली का देखभाल करने वाले खुदा, आपका धन्यवाद हो, आपकी स्तुति हो। मेरे प्रियो, अभी तक हम जीवितों के पृथ्वी पर जीवित हैं। मेरे प्रियो, प्रभु का अनुग्रह हमारे ऊपर सदा के लिए बना है, हाँ हमेशा के लिए, हाँ सर्वदा के लिए बना है। हालेलुया। हमेशा आप प्रभु के पनाह में रहेंगे, उसके छत्र छाया में पलेंगे बढ़ेंगे, उसकी पहर आपके सर पर बनी रहेगी। हमेशा आप पे जीवितों के उजियाला में रहेंगे और चलेंगे। हालेलुया। प्रभु की स्तुति, परमेश्वर का धन्यवाद हो। धन्यवाद करते हैं जिंदा खुदा, प्यारे प्रभु यीशु मसीह अनुग्रह कीजिए। ज्योतियों की पिता आपका धन्यवाद हो, सहायता कीजिए, मदद कीजिए महान परमेश्वर। धन्यवाद करते हैं, सहायता कर खुदा, धन्यवाद देते हैं। आपकी स्तुति हो प्रभु जी, आपकी महिमा हो, सहायता कीजिए प्रभु, धन्यवाद करते हैं। मेरे प्रियो, हम अपने पापों को छुपाकर अपने पास्टर को, अपने परिवार को और अपने दोस्तों को धोखा दे सकते हैं, पर जो हमारे मन को जांचने वाला परमेश्वर है उसको हम धोखा नहीं दे सकते। वो सब कुछ हमारे विषय में जानता है। हालेलुया। प्रभु की स्तुति हो, परमेश्वर का धन्यवाद हो। अगर हम उसको धोखा देंगे, लिखा है मेरे प्रियो, जब आप पे नीति वचन की पुस्तक 20 अध्याय के उसका 28 अध्याय के उसका 13 पद के वचन को पढ़ेंगे तो इसमें लिखा है कि वह यानी कि परमेश्वर हमारी सफलता को ही बंद कर देगा। अगर हम परमेश्वर से अपने पापों को, गुनाहों को, गलतियों को, अपराधों को छुपाएंगे, उसको धोखा देंगे, तो वह हमारी सफलता को ही बंद कर देगा। हालेलुया। प्रभु की स्तुति हो, परमेश्वर का धन्यवाद हो। कुछ भी आप करेंगे उसमें सफलता नहीं पाएंगे।
किसी काम के ऊपर अपने हाथों को बढ़ाएंगे, किसी कार्य को आप करेंगे, वो सफल नहीं होगा। प्रभु क्या करेगा? आपकी सफलता को ही, आपकी उन्नति को ही, बढ़ोतरी को ही बंद कर देगा। हालेलुया। मेरे प्रियो, जो पाप, जो गुनाह, जो गलती, जो अपराध किए हैं, प्रभु के सामने मान लीजिए। हालेलुया। और उसको छोड़ भी दीजिए, फिर से दोहराना नहीं है, यानी कि फिर से पाप नहीं करना है। प्रभु के सामने मान लिए हैं तो फिर से उसकी ओर नहीं बढ़ना है, पाप की ओर, दुष्टता के काम की ओर, गलती अपराध की ओर नहीं बढ़ना है। अगर सोचेंगे कि प्रभु तो क्षमा कर दिया है, अब हम वही करें जो पहले करते थे, मेरे प्रियो, लिखा है जब आप 14 पद के वचन को पढ़ेंगे तो लिखा है पाप क्षमा हो गया है तो प्रभु के भय में जीना सीखो। अगर आप प्रभु के भय में नहीं जिएंगे, अपना मनमानी करेंगे, अपने मन को कठोर कर लेंगे, लिखा है कि आप विपत्तियों में पड़ेंगे। हालेलुया। प्रभु की स्तुति हो, परमेश्वर का धन्यवाद हो। जो कोई प्रभु के भय में नहीं चलता है, अपने मन को कठोर कर लेता है, लिखा है नीति वचन की पुस्तक 28 अध्याय के 14 में कि वह विपत्तियों में पड़ेगा, समस्याओं में, उलझनों में, कलेशों में फंसेगा, मुसीबत परीक्षा में पड़ेगा। हालेलुया। प्रभु की स्तुति हो, परमेश्वर का धन्यवाद हो। धन्यवाद यीशु, आपकी स्तुति हो, आपकी महिमा हो। हालेलुया। प्रभु की स्तुति हो। मेरे प्रियो, आपका पाप, आपका गुनाह, आपका गलती, आपका अपराध प्रभु क्षमा कर दिया है, प्रभु की ओर से क्षमा हो गया है, माफी मिल गया है, तो पवित्रता और शुद्धता में अपने जीवन को बिताइए। हालेलुया। प्रभु की स्तुति हो। प्रभु के वचन के अनुसार चलिए, उसके भय में अपने जीवन को बिताइए, ताकि आप किसी भी विपत्तियों में, परीक्षा में, मुसीबत में न पड़े, कलेश उलझन में, समस्या में न फंसे। हमेशा आपका बचाव प्रभु की ओर से होता रहे। हालेलुया। प्रभु की स्तुति, परमेश्वर का धन्यवाद। मेरे प्रियो, विपत्ति आता है, पर जो कोई प्रभु के भय में अपने जीवन को बिताता है, प्रभु उसमें उनको, यानी कि विपत्तियों में उनको पड़े नहीं रहने देता, बल्कि निकालता रहता है। लिखा है मेरे प्रियो, दुष्ट लोग एक बार गिरेंगे तो नहीं उठेंगे, धर्मी लोग कितनों बार गिरे लेकिन उठकर खड़े हो जाएंगे, पर पापी एक बार गिरेंगे उसी में पड़े रहेंगे।
विपत्तियों में ही पड़े रहेंगे, गड्ढे में ही पड़े रहेंगे, नहीं उठ सकते, उठकर खड़ा नहीं हो सकते। हालेलुया। प्रभु की स्तुति, परमेश्वर का धन्यवाद हो। मेरे प्रिय प्रभु के वचन को सुनते हैं, पढ़ते हैं तो उसको अपने जीवन में लागू भी कीजिए। हालेलुया। प्रभु की स्तुति, परमेश्वर का धन्यवाद हो। धन्यवाद यीशु, आपकी स्तुति हो, आपकी महिमा हो। मेरे प्रिय प्रभु के वचन को अपने जीवन में लागू करेंगे तो वचन आपके जीवन को चेंज कर देगा, बदल देगा, आपके जीवन को सुंदर बना देगा, संवार देगा। हालेलुया। प्रभु की स्तुति हो। आपके लिए मार्ग खोलेगा, रास्ता बनाएगा। वचन ही परमेश्वर है। परमेश्वर क्या करेगा? आपका मार्गदर्शन करेगा कि आप आगे की ओर बढ़े, जो भी करे उसमें सफलता पाए, जिस कामों के ऊपर, कार्यों के ऊपर अपने हाथों को बढ़ाए वो सफल हो जाए। हालेलुया। प्रभु की स्तुति, परमेश्वर का धन्यवाद हो। आज का वचन क्या कहता है? हालेलुया। हम सबको धोखा दे सकते हैं अपने पापों को, गुनाहों को, अपराधों को छुपा करके, लेकिन परमेश्वर को नहीं धोखा दे सकते। वो हमारे मन के बातों को जांचता रहता है, हमें परखता रहता है, उससे कुछ भी छुपा नहीं है। हालेलुया। प्रभु की स्तुति, परमेश्वर का धन्यवाद हो। हालेलुया। प्रभु की स्तुति हो। सोचेंगे, चालाक बनेंगे कि हाँ प्रभु से हम छुपा सकते हैं, धोखा देंगे। हालेलुया। क्या लिखा है नीति वचन 28 अध्याय के 13 में? प्रभु हमारे उन्नति को ही, सफलता को ही, बढ़ोतरी को ही बंद कर देगा। हालेलुया। प्रभु की स्तुति हो। कभी हमारे ऊपर दया नहीं करेगा। हालेलुया। प्रभु की स्तुति हो। इसीलिए मेरे प्रियो, प्रभु से कुछ भी छुपाना नहीं है। जो किए हैं, जाने अनजाने में जो भी गलती, अपराध, गुनाह, दुष्टता के काम, पाप हुआ है, प्रभु के सामने मान लेना है और फिर से दोहराना नहीं है, ताकि प्रभु हमारी सफलता को बंद ना करे। हालेलुया। प्रभु की स्तुति हो। हमेशा हमारे उन्नति के लिए, बढ़ोतरी के लिए हमारा अगुवाई करे। हालेलुया। और किसी भी विपत्तियों में हम ना फंसे। हालेलुया। प्रभु की स्तुति हो, परमेश्वर का धन्यवाद हो। धन्यवाद यीशु, अनुग्रह कीजिए, दया कीजिए महान परमेश्वर। धन्यवाद देते हैं, आपकी स्तुति करते हैं, आपकी महिमा प्रशंसा करते हैं, तारीफ बढ़ाई, आदर और सम्मान करते हैं। सहायता कीजिए प्रभु जी। हे मददगार खुदा, अनुग्रह कीजिए। दयालु परमेश्वर, धन्यवाद देते हैं, सहायता कर प्रभु, मदद कर महान परमेश्वर। आपके हजूरी में आए हैं प्रभु जी, आपकी उपस्थिति में आए हैं प्रभु, आपके चरणों के निकट आए हैं प्रभु। सहायता कीजिए, अनुग्रह कर खुदा। हे प्यारे प्रभु यीशु मसीह, हम सब मसीह भाई बहन मिलकर आपसे प्रार्थना, दुआ, याचना करते हैं। अनुग्रह कीजिए, हमारे बॉडी के एक एक अंगों के ऊपर आप अधिकार रखिए, ताकि हमारे बॉडी के कोई भी अंग आपके विरोध में काम करने ना पाए, आपके खिलाफ में जाने ना पाए।
हाँ प्रभु, हमारे बॉडी के किसी भी भाग के द्वारा कोई पाप, गुनाह, गलती, अपराध, दुष्टता के काम ना होके। अनुग्रह कर खुदा हमारे मुखों पर पहरा बैठाइए, ओठों की द्वार की रखवाली कीजिए ताकि किसी के प्रति गलत वर्ड, हाँ गलत शब्द, गलत वचन ना निकले। अनुग्रह कर खुदा आपकी स्तुति हो। होने दीजिए प्रभु जी, जाने अनजाने में जो भी गलती, पाप, गुनाह, अपराध हम सबों से हुआ है उसके लिए प्रभु माफ़ी मांगते हैं। प्रभु माफ़ी दीजिए, क्षमा मांगते हैं, प्रभु क्षमा कर, धन्यवाद देते हैं, सहायता कर प्रभु। आपकी स्तुति हो, आपकी महिमा हो, आपकी तारीफ हो लॉर्ड जीसस। धन्यवाद देते हैं। यीशु नासरी सहायता कर। एक बार फिर से प्रभु अपने सीने से लगा और अपना आशीष प्यार दुलार सबों को दे। हाँ प्रभु, हम मिट्टी हैं, तू कुम्हार है। एक बार फिर से अपने हाथों में उठा और अपनी इच्छा में हमें ढाल दे, रच दे, बना दे खुदा, कि हम वही करें जो तू चाहता है। हालेलुया, प्रभु की स्तुति हो। वैसा ही बने जैसा आपको भाता है। हालेलुया, प्रभु की स्तुति हो। परमेश्वर का धन्यवाद हो, धन्यवाद यीशु, आपकी स्तुति हो, आपकी महिमा हो लॉर्ड जीसस। धन्यवाद देते। मेरे प्रियो, जो कोई प्रभु की इच्छा पर चलता है वही तो प्रभु के राज के अधिकारी होगा। हालेलुया, प्रभु की स्तुति हो, परमेश्वर का धन्यवाद हो। प्रभु की इच्छा पर चलिए, प्रभु की इच्छा जो है वही कीजिए, वैसा ही अपने आप को बनाइए, वैसा ही जीवन जियो। हालेलुया, प्रभु की स्तुति, परमेश्वर का धन्यवाद हो, जैसा प्रभु को भाता है। हालेलुया, धन्यवाद यीशु, अनुग्रह कीजिए प्रभु, दया कीजिए प्रभु, धन्यवाद देते हैं। आपकी स्तुति हो प्रभु जी, आपकी महिमा हो, सहायता कीजिए प्रभु। आप पूरे दिन संभाले हैं, पूरे रात भी संभालिए, अच्छी मीठी नींद दीजिए प्रभु। जितने बच्चे, नौजवान, बड़े बुजुर्ग, हाँ जितने मसीह भाई बहन इस प्रार्थना को रिसीव कर रहे हैं, इस प्रार्थना को सुन रहे हैं, हे प्रभु उन सबों को आप अच्छी मीठी नींद दीजिए, सुख शांति चैन की नींद दीजिए प्रभु, सुकून भरी नींद दीजिए। हे प्रभु, इस प्रार्थना में जितने शामिल हैं वो सब या उनके परिवार के एक एक सदस्य जब अपने बिछौने में सोने जाए तो पूरे रात प्रभु नीचे सोए, कोई दिक्कत कोई परेशानी ना हो, किसी को किसी प्रकार की दिक्कत ना हो, तकलीफें ना हो। अनुग्रह का स्वर्गीय पिता, रोग बीमारी उत्पन्न हो, किसी के ऊपर शैतान या दुष्ट क्रूर मनुष्य अटैक न करे, बुरी नजरें तंत्र मंत्र की शक्तियाँ जादू टोना सफा ना हो। सहायता कर स्वर्गीय का परमेश्वर, धन्यवाद देते हैं। आपकी स्तुति करते सिय्योन में महान, आपकी स्तुति करते ऊंचे पर विराजमान खुदा। हे धर्मी जिंदा खुदा, सबों के लिए भला प्यारे प्रभु यीशु मसीह अनुग्रह कीजिए।
दया कीजिए महान परमेश्वर, धन्यवाद देते हैं। हालेलुया। प्रभु की स्तुति हो, परमेश्वर का धन्यवाद हो, धन्यवाद यीशु। हालेलुया। धन्यवाद करते हैं। सारोन के गुलाब आपकी स्तुति हो, आपकी महिमा हो, आपकी तारीफ हो, खुदा धन्यवाद देते हैं। हमारे प्रियो प्रभु जितना हम सबों से प्यार करते हैं उतना हम किसी से प्यार नहीं कर सकते, प्रभु से भी नहीं। हालेलुया। प्रभु की स्तुति हो, परमेश्वर का धन्यवाद हो। इसलिए तो उसे बोला गया है सारोन का गुलाब। हालेलुया। प्रभु की स्तुति हो, परमेश्वर का धन्यवाद हो, धन्यवाद यीशु। आपकी स्तुति हो, आपकी महिमा हो, आपकी तारीफ हो लॉर्ड जीसस, आपका आदर और सम्मान हो लॉर्ड जीसस। धन्यवाद यीशु। अनुग्रह कीजिए प्रभु, अनुग्रह कीजिए प्रभु, अनुग्रह कीजिए प्रभु, अनुग्रह कीजिए प्रभु, दया कीजिए खुदा, कृपा कीजिए महान परमेश्वर। धन्यवाद करते हैं, आपकी स्तुति महिमा प्रशंसा करते हैं, तारीफ करते हैं प्रभु जी, बड़ाई करते हैं। सहायता कीजिए, बीमारों को छू लीजिए और चंगाई दीजिए, दुष्ट आत्मा से ग्रसित व्यक्ति को छू लीजिए और छुटकारा दीजिए। जितने कर्ज महाजलों से दबे हुए हैं उन सबों को छू लीजिए और छुटकारा दीजिए। अनुग्रह का जितने डिप्रेशन में हैं, किसी बात को लेकर चिंता कर रहे हैं, सोच रहे हैं, स्वर्गीय पिता उनको आप पिता परमेश्वर दया कीजिए महान परमेश्वर, उनकी सुधि लीजिए प्रभु, चैन दीजिए, शांति दीजिए उनको प्रभु। अनुग्रह का सुकून दे खुदा, धन्यवाद देते हैं। आपकी स्तुति हो खुदा, आपकी महिमा हो प्रभु। डिप्रेशन में से, चिंता टेंशन में से बाहर निकाल, परेशानी में से, दिक्कत में से, कलेश उलझन में से बाहर निकाल प्रभु। अनुग्रह कर। कमेंट के माध्यम से जो लोग अपनी प्रार्थना निवेदन प्रार्थना विषय में दिए हैं, हे प्रभु अनुग्रह कीजिए, उसका उत्तर सबको हाँ आमीन में दीजिए प्रभु, ताकि सबों का विश्वास आपके ऊपर बनी रहे। स्वर्गीय पिता धन्यवाद देते, आपकी स्तुति हो, आपकी महिमा हो लॉर्ड जीसस, धन्यवाद देते हैं। यीशु नासरी आपका धन्यवाद हो, प्रभु यीशु मसीह आपका धन्यवाद हो। सहायता मदद गाइड कर दीजिए, सारा आदर महिमा और सम्मान आपको मिले प्रभु जी। प्रार्थना विनती आपके उद्धारकर्ता नामों में मांगते हैं और कहते हैं मेरे खुदा प्यारे प्रभु यीशु मसीह, आमीन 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 लॉर्ड जीसस, आमीन। Hallelujah, praise the Lord. मेरे प्रियो, हर रोज डेली सुबह 4 बजे और शाम 4 बजे प्रार्थना को रिसीव कीजिए। जितना ज़्यादा हो सके शेयर भी करना। कल सुबह 4 बजे की प्रार्थना में ज़रूर शामिल होना और प्रार्थना को शेयर करना मत भूलना। अगर आपके द्वारा कोई अपना मन प्रभु की ओर फिराता है, अपने अंदर चेंज को लाता है, बदलाव को लाता है और उद्धार पाता है, उसका प्रतिफल मेरे प्रियो आपको स्वर्ग से मिलेगा, प्रभु देगा। लिखा है कि वह आपके नामों को, हाँ प्रभु आपके नामों को स्वर्ग के जीवन के पुस्तक में लिखेगा। हालेलुया। प्रभु की स्तुति हो। प्रभु के वचन को एक दूसरे के अंदर बोएंगे, प्रभु के निकट लोगों को लाएंगे, यीशु नाम सबों के पास पहुंचाएंगे। प्रभु खुद बोला है कि वह आपके नाम को स्वर्ग में जीवन की पुस्तक में लिखेगा। हालेलुया, प्रभु की स्तुति हो। हालेलुया, प्रभु की स्तुति, परमेश्वर का धन्यवाद हो। अगर आपका प्रार्थना निवेदन है मेरे प्रियो तो कमेंट के माध्यम से दे सकते हैं। हाँ, आप अपनी प्रार्थना विषय कमेंट के माध्यम से हमें दे सकते हैं। आपकी जो समस्याएं, दिक्कतें, परेशानियाँ, तकलीफें, प्रॉब्लम है, आप हमें कमेंट के माध्यम से, कमेंट के द्वारा बता सकते हैं। हम आपके कमेंटों को रोज़ पढ़ते हैं, रोज़ देखते हैं और आपकी जो प्रार्थना विषय होता है, प्रार्थना निवेदन होता है, प्रभु के हजूरी में रखकर प्रभु से दुआ करते हैं, प्रार्थना करते हैं। विश्वास रखिए मेरे प्रियो, विश्वास करने वालों के लिए सब कुछ हो सकता है। हाँ, सब कुछ, कुछ भी मुश्किल, कठिन, नामुमकिन, असंभव नहीं होगा, सब कुछ हो सकता है। हालेलुया, प्रभु की स्तुति मेरे प्रियो। आपका विश्वास है तो प्रभु आपके जीवन में आपके प्रार्थना निवेदन, प्रार्थना विषय का उत्तर आपको जल्द से जल्द देगा। हालेलुया, प्रभु की स्तुति हो। प्रभु आपको ब्लेस करे। God bless you, praise the Lord. आप सबको प्रभु के मीठे और मधुरे नाम में जय।